को राजनीति में आने वाली चुनौतियों के बारे में। वैसे तो बहुत सारी चुनौतियों का सामना उनको करना पड़ता है, लेकिन तीन ऐसी चुनौतियाँ हैं जिनको कोई गाइड करने को तैयार नहीं है, कोई बताने को तैयार नहीं है और उन्हें पता ही नहीं होता जब वो राजनीति में आ रहे हैं कि उन्हें इन चुनौतियों का सामना भी करना पड़ेगा और कैसे उनको पार पाना है ये भी नहीं पता होता। सबसे पहली और सबसे बड़ी दिक्कत जो आती है, खासकर से उन लोगों को जिनका कोई पॉलिटिकल बैकग्राउंड नहीं है, परिवार का कोई व्यक्ति राजनीति में नहीं रहा, जब वो राजनीति में आ जाते हैं तब उन्हें एहसास होता है कि राजनीति में अलग-अलग पार्टी संगठन के अंदर भी गुटबाजी है और पार्टी और संगठन में गुटबाजी ना हो, जितनी बड़ी पार्टी है, जितना बड़ा संगठन होगा, उसमें उतनी गुटबाजी ज्यादा होगी ही होगी। ये संभव ही नहीं है कि गुटबाजी ना हो। अब उन्हें समझ में नहीं आता कि मुझे किसी गुट में जाना है या गुट निरपेक्ष रहना है। जब वो गुट निरपेक्ष रहते हैं तो कोई भी गुट उनकी पैरवी करने को तैयार नहीं होता। हर किसी को शक होता है कि ये व्यक्ति हमारे गुट का है कि नहीं है, या ये दूसरे गुट के साथ तो नहीं है, क्योंकि जो गुट निरपेक्ष होगा वो जो सही होगा उसको सही बोलेगा, जो गलत होगा गलत बोलेगा। जबकि गुट के लोग क्या चाहते हैं, हमारी बात ही आगे बढ़ाई जाए, हमारे नेता के कामों को आगे बढ़ाया जाए, हमारे कामों की तारीफ की जाए और दूसरा नेता अगर पार्टी संगठन में अच्छा काम कर भी रहा है तो उसे अवॉइड किया जाए या उसके कामों में कमियां निकाली जाए। अब नए लोगों को समझ में नहीं आता होता कि वो गुटबाजी में कैसे, या तो गुटबाजी में एंटर कर जाएँ, अगर एंटर कर जाएँ तो किस गुट में जाएँ, जिस गुट में चले जाएँ कहीं पता चला वो गुट कल को हावी नहीं रहा तो उनकी तो राजनीति शुरू होने से पहले समाप्त हो जाएगी। और अगर गुट में ना जाएँ तो कैसे अपने आप को बिना गुट के राजनीति में सर्वाइव करें, पार्टी संगठन में आगे बढ़ाएँ, कैसे लोग उन पर भरोसा करेंगे, कौन उनकी पैरवी करेगा, उन्हें कौन टिकट दिलाएगा, कौन पद दिलवाएगा, उन्हें समझ में नहीं आता होता। और जैसा मैंने कहा, कोई गाइड करने को भी तैयार नहीं है, कोई ये बताने को तैयार नहीं है कि गुटबाजी से बचना कैसे है। बचा जा सकता है, रास्ते हैं, और वो डिपेंड करेगा गुटबाजी किस स्तर की है, आप किस पार्टी में जा रहे हैं, क्योंकि ऐसा नहीं बता सकता मैं भी कि गुटबाजी से ऐसे बच जाइए, वो डिपेंड करेगा आप किस पार्टी में या किस लेवल पर हैं। हर लेवल पर पार्टी में गुटबाजी है, हर पार्टी में गुटबाजी है, लेकिन उस पार्टी में उस लेवल से बचने का रास्ता क्या है। कई बार बाईपास रूट बनाना पड़ता है, कई बार आ, सभी गुटों को साथ लेकर के चलना होता है, लेकिन किसी एक गुट के कुछ खास नेताओं के साथ अपना ज्यादा क्लोजनेस होनी चाहिए, लेकिन दूसरे गुट के लोग नाराज ना हो उसका भी हमें रास्ता ढूंढना पड़ता है, बीच का रास्ता निकालना पड़ता है। कई बार पार्टी या संगठन खुद चाहता होता है कि गुटबाजी बनी रहे, उस स्थिति में क्या करना है। कई बार पार्टी और संगठन गुटबाजी को समाप्त करना चाहता होता है और आप एक रोल प्ले कर सकते हैं गुटबाजी को समाप्त करने में या सभी गुटों को मिलाने में, तो उसमें आपकी वैल्यू ज्यादा बढ़ जाती है और सभी फिर आपके साथ एसोसिएट होना शुरू हो जाते हैं। लेकिन उसके लिए कुछ अलग काम करने पड़ेंगे, खासकर से तब जब आप नए हैं राजनीति में, तो पहले दिन तो कोई आप पर भरोसा नहीं करेगा, तो पहले उस लेवल तक पहुंचना पड़ेगा कि लोग आप पर इतना भरोसा कर लें। लेकिन ये एक बड़ा चैलेंज आता है, बड़ी चुनौती आती है। दूसरी बड़ी चुनौती क्या आती है, जब राजनीति में नए हैं, उन्हें समझ में नहीं आता होता कि वो फ्रंटल पॉलिटिक्स में जाएँ या बैक एंड पॉलिटिक्स में जाएँ। सबसे बड़ा चैलेंज या ज़्यादातर राजनेता जो राजनीति में जाने के बाद भी शिकार बन रहे हैं, उसका एक बड़ा कारण यह है उन्हें फ्रंटल और बैक एंड पॉलिटिक्स के बारे में नहीं मालूम। उन्हें आइडिया ही नहीं है कि राजनीति में बैक एंड में कौन-कौन से विकल्प हैं, फ्रंटल पॉलिटिक्स नहीं करनी तो क्या करना है। अच्छा, अपने गुणों के बारे में नहीं पता, आपके अंदर जो गुण है वो फ्रंटल पॉलिटिक्स के गुण है कि बैक एंड पॉलिटिक्स के गुण है। अब पता चला गुण तो है फ्रंटल पॉलिटिक्स के, आप कर रहे हैं बैक एंड पॉलिटिक्स। वहीं दूसरी ओर उल्टा है, बैक एंड पॉलिटिक्स के गुण है और फ्रंटल पॉलिटिक्स में हाथ आजमा रहे हैं तो नुकसान हो जाएगा। तो पहले तो अपने आप को जानना, दूसरा बैक एंड में ऑप्शन क्या क्या है उनको जानना, फ्रंटल में क्या क्या ऑप्शन उनको जानना, और फिर किस ऑप्शन से शुरुआत की जाए ये जानना जरूरी है। और ये कोई सिखाने को राजी नहीं है, कोई तैयार नहीं है। जो राजनेता आपसे आगे बैठे हुए हैं, आप चाहे कितने बड़े पद पर हो, मेरा विश्वास करिएगा वो कभी नहीं चाहेंगे कि आप उनसे आगे बढ़ें, आप इन समस्याओं का समाधान करें या समाधान ढूंढ पाएं। आपको खुद ही खोजना पड़ेगा, अपने आप को जानना पड़ेगा, पार्टी की परिस्थितियों को जानना पड़ेगा। मैंने फ्रंटल पॉलिटिक्स और बैक एंड पॉलिटिक्स पर ऑलरेडी Video बनाई हुई है, वो देख लेना। कभी मिलना चाहो तो वन टू वन आकर के मिल सकते हैं, उसमें मैं आपको गाइड कर सकता हूं। आपके गुणों को जज करके एक छोटा सा वन टू वन इंटरेक्शन होता है, उसमें आधे घंटे पैंतालीस मिनट आपके गुणों के बारे में बताएंगे और बताएंगे कि आपके लिए फ्रंटल में जाना ज्यादा बेहतर रहेगा या बैक एंड में। बैक एंड में भी कौन सी ऑप्शन होंगी, फ्रंटल में कौन कौन सी ऑप्शन होंगी, वो बता दी जाए जो आपके लिए फिट है, और फिर उसके लिए काम करना शुरू किया जाए। ये दूसरी बड़ी चुनौती है जब उन्हें ये पता नहीं होता है, खासकर से नए लोगों को। तीसरी बड़ी चुनौती क्या है नए लोगों को, उन्हें टीमों के बारे में नहीं पता या टीम बनानी नहीं आती है या टीम कब तैयार करनी है, कैसे तैयार करनी है, उसके बारे में जानकारी नहीं है। ज़्यादातर लोगों को लगता है राजनीति में एंटर करना क्या करें, पोस्टर बैनर लगाने शुरू करो, पार्टी ज्वाइन करो, पार्टी के झंडे उठाओ, बैनर लगाओ, नारे लगाओ और आहिस्ता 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 आप पार्टी के नेता बन जाओगे। बट ये तो छुटभैया नेता हर मोहल्ले, हर गली, हर चौक, हर चौराहे पर रहते हैं और इन्हें कभी टिकट नहीं मिलता है, इन्हें कभी आगे नहीं बढ़ाया जाता। हर बार जब भी मौका मिलता है टिकट का तो पैराशूट से कोई आ जाता है या कोई नेताओं का, सांसदों का, विधायकों का खास व्यक्ति, उसी को मौका मिल जाता है, ये फिर वहीं के वहीं रह जाते हैं। क्यों? क्योंकि उनको ये पता ही नहीं है कि बिना टीम बनाए राजनीति में आगे नहीं बढ़ा जा सकता। वो सोचते हैं कि मैं अपने बलबूते, अपने गुणों के कारण, अपने पैसे के कारण, अपने नाम के कारण आगे बढ़ जाऊंगा। जब वो राजनीति में एंटर कर जाते हैं, आगे बढ़ रहे होते हैं और बढ़ नहीं पाते हैं, तब उन्हें एहसास होता है कि गलती हो गई, लेकिन तब तक बहुत देर हो जाती है। तो ये, ये एक बड़ा चैलेंज है कि उन्हें टीम के बारे में नहीं पता, कौन सी टीमें बनानी है, कब बनानी है, चुनाव लड़ना है तो कौन सी टीमें चाहिए। कई लोगों को लगता है चुनाव लड़ेंगे तो ही टीम बनाएंगे, उसके अलावा टीम की जरूरत नहीं है। उन्हें नहीं पता कि पद लेने के लिए भी टीम चाहिए। अगर आप पदाधिकारी और पद पर अच्छा काम करना चाहते हैं तब आपकी टीम होनी चाहिए। आप अकेले एक हद तक राजनीति में सफल हो सकते हैं। अगर बड़ा पद पाना है, बड़ा बनना है, बड़ा नाम करना है, पार्टी संगठन में अपनी पकड़ बनानी है, तो आपको अपनी टीम बनानी पड़ेगी। बिना टीम के काम होने वाला नहीं है। चुनाव के लिए चुनाव वाली टीम बनानी है, चुनाव के लिए नहीं जा रहे हैं, बैकएंड पर काम कर रहे हैं तो बैकएंड की टीम बनानी है। अगर बैकएंड पर या फ्रंटल पर नहीं जाकर के सिर्फ पदाधिकारी बन के काम करना है तो अपनी टीम बनानी है, ताकि वो टीम आपकी पैरवी कर पाए, आपको आगे बढ़ने में मदद मिल पाए, आपको पदाधिकारी बनाया जा सके, आपकी पदोन्नति हो सके। लेकिन ये सारी चीज़ें कोई राजनीति में, जैसे मैंने कहा, ना तो कोई सिखाने को तैयार है, और जो लोग जिन्हें पता है वो अपने बच्चों को सिखाएंगे, वो क्यों किसी नए को सिखाएगा। तो नए लोगों को जनरली ये चुनौतियों का सामना करना पड़ता है और जब तक वो इन चुनौतियों से पार नहीं पाएंगे, इनकी समस्याओं के समाधान नहीं करेंगे, तब तक काम होने वाला नहीं। उसके लिए मैंने कहा मैं भी गाइड कर सकता हूँ, किसी और से गाइडेंस लेना चाहे वहाँ से लें, लेकिन सीखिए, लगातार सीखते रहिए, लगातार अपने आप को अपडेट अपग्रेड करते रहिए, नई चीज़ों के बारे में पता करिए, राजनीति की नई टेक्नोलॉजी कौन कौन सी आ रही है, मॉडर्न वेज ऑफ प्रमोशन क्या है, ट्रेडिशनल वेज ऑफ प्रमोशन क्या है, उन सब की जानकारी रखिए और अपने गुणों को निखारने पर लगातार मेहनत करते रहिए। उसके लिए अगर आप मुझसे मिलना चाहें तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन जाइए, मेरे फ़ोन नंबर मिल जाएंगे, दो चार पाँच मिनट बात करनी हो डायरेक्ट बात करिए, मैं गाइड करूंगा। ट्रेनिंग लेना चाहें तो अब आप यूट्यूब से हमारा टाइप हो गया, यूट्यूब के माध्यम से ट्रेनिंग ले सकते हैं। आप देखिए सबसे अच्छा ज्वाइन बटन होगा ना, ब्लू ब्लैक या व्हाइट कलर का, वहाँ क्लिक करेंगे, अलग अलग ऑप्शन आ जाएगी। छात्रों के लिए राजनीतिक छात्र संसद ज्वाइन कर सकते हैं, युवा राजनीतिक युवा संसद ज्वाइन कर सकते हैं, महिलाओं के लिए राजनीतिक महिला संसद है उसमें ज्वाइन कर सकते हैं, मंच पर बोलने की ट्रेनिंग भी यूट्यूब से ले सकते हैं। तो अलग अलग ऑप्शन है, जो लेना चाहें वो ले सकते हैं। और डिटेल ट्रेनिंग चाहिए तो हमारी वेबसाइट पर जाइए W W W dot I P L India dot O R G, वहाँ जाके ट्रेनिंग ले सकते हैं। आज के लिए इतना ही। आपके उज्जवल राजनीतिक भविष्य के लिए हार्दिक शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत।